कैसे आप लोग, मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SUNRISERS HYDERABAD VS RAJASTHAN ROYALS के बीच में होने वाले अगले आईपीएल मुकाबले की और देखेंगे क्या होंगे इसमें आपके कप्तान वाइस कप्तान और क्या होगी हमारी 11 प्लेयर की टीम। हर एक चीज़ हम डिटेल में देखने वाले हैं, तो बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। शॉर्ट सा वीडियो है तो जल्दी से इसको स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस ये जो मैच है ये Dubai international cricket stadium Dubai में खेला जाएगा, जो कि साढ़े सात बजे इंडियन टाइम के हिसाब से खेला जाएगा सत्ताईस सितंबर को। पिच रिपोर्ट की बात करें तो क्विक बॉलर यानी कि फास्ट बॉलर जो है उनको शुरुआत में मैच के स्टार्टिंग में काफ़ी एडवांटेज रहता है और यहाँ पे अच्छा कैरी बाउंस मिलता है बॉलर्स को। बैट्समैन के हिसाब से अगर बात करें तो थोड़ा सा उसके लिए डिफिकल्ट होता है। मेरे हिसाब से प्रेडिक्शन जो रहेगी वो 155 से 160 की इस वेन्यू पर रहनी चाहिए और अर्ली ऑन बॉलर्स को काफ़ी हेल्प मिलेगी, यानी कि जो भी टीम पहले बॉलिंग करेगी उसके पेसर्स को थोड़ा बहुत मूवमेंट मिलने वाला है, तो वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड देखें तो एसआरएच ने सात मैचेस जीते हैं और वहीं राजस्थान रॉयल्स ने मात्र सात मैचेस जीते हैं, तो दोनों ने ही लगभग बराबर ही मैचेस जीते हैं। बट अगर आप ऑन पेपर देखेंगे तो एसआरएच के मुकाबले राजस्थान रॉयल्स की टीम जो है वो थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग दिख रही है। ठीक है, मैं देखिए हर एक चीज़ का एनालिसिस करता हूँ तो उसमें राजस्थान रॉयल्स जो है वो इस बार थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग दिख रही है SUNRISERS HYDERABAD के सामने। दोनों टीमों के प्लेयर्स के एक बार स्टैट्स देखते हैं। तो अगर हम SUNRISERS HYDERABAD की बात करें तो इनके टॉप ऑर्डर में वार्नर रिद्धिमान साहा ओपन कर रहे हैं, नंबर तीन पे विलियमसन, नंबर चार पे मनीष पांडे और नंबर चार पाँच पे केदार जाधव खेल रहे हैं। अब अगर आप इसमें एवरेजेस देखेंगे तो आपको सबसे हाई एवरेज जो मिलेगा वो डेविड वार्नर का मिलेगा, उसके बाद आपको मनीष पांडे और विलियमसन का एवरेज मिलेगा। यानी कि आपकी जो टॉप पिक होगी वो सबसे पहले डेविड वार्नर होनी चाहिए, उसके बाद विलियमसन और मनीष पांडे को आप देख सकते हैं। रिद्धिमान साहा के रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा ख़राब है अगर आप देखें तो, हालांकि शुरुआत में बैटिंग करते हैं, विकेट कीपिंग करते हैं और रिसेंट फॉर्म इनका थोड़ा सा अच्छा है, तो उस बेसिस पे आप उनको ले सकते हैं। बट अगर आप इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड देखेंगे, अपोजिशन टीम के खिलाफ परफॉर्मेंस देखेंगे तो वो उतने अच्छे नहीं है। रिसेंट टाइम में ऑल टीम्स के खिलाफ जो परफॉर्मेंस है वो थोड़ी सी बेटर है रिद्धिमान साहा की। विलियमसन की बात करें तो इनका परफॉर्मेंस भी थोड़ा सा एवरेज चल रहा है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, हालांकि अपोजिशन टीम के खिलाफ इनका रिकॉर्ड एवरेज से थोड़ा सा बेटर होता है। मनीष पांडे का भी आपको पता है विलियमसन के बराबर का बैटिंग एवरेज है। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो लगभग हर दूसरे तीसरे मैच में एक बड़ी इनिंग खेलते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ पिछले चार मैच से इनका स्कोर जो है वो थर्टी अब भी जा रहा है, तो ये थोड़ा सा बेटर खेलते हैं अपोजिशन टीम को। फिर केदार जाधव, अबुल समाद और जेसन होल्डर आते हैं, जो कि थोड़ा सा मिड में बैटिंग करते हैं और जिसमें अबुल समाद काफ़ी कैलिबर रखते हैं अच्छा खासा स्कोरिंग का। केदार जाधव का फॉर्म तो इतना कुछ खास नहीं चल रहा, पिछले आईपीएल में भी अगर आपने देखा होगा और रिसेंट टाइम में फॉर्म बहुत ही ख़राब चल रही है इनकी। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी अच्छा नहीं है। वहीं अबुल समाद की बात करें तो पार्ट टाइम गेंदबाजी कर लेते हैं और टीम के लिए क्रूशियल रन्स बना देते हैं, तो ये काफ़ी बढ़िया हिटर है अपनी टीम के, कभी भी ब्लास्ट कर सकते हैं, दो तीन मैच में हर बार एक आध बार ये चलते हैं, तो इनको आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। फिर आते हैं जेसन होल्डर, जो कि अच्छी खासी हिटिंग तो करते ही करते हैं, प्लस अपने कंप्लीट चार ओवर डालेंगे और डेथ में बॉलिंग करेंगे, तो उसका काफ़ी एडवांटेज रहेगा। पंद्रह का एवरेज है, यानी बैटिंग में दस पंद्रह के आसपास ही बना पाते हैं मोस्ट कॉमनली। अच्छा, लास्ट मैच का यहाँ पे मैंने अपडेट नहीं दिया, फोर्टी सेवन के आसपास की स्कोरिंग थी इनकी रन्स की, और तीन विकेट तो यहाँ पे मैंने अपडेट दे दिया है। तो ये उनका आखिरी मैच का परफॉर्मेंस था जेसन होल्डर का, थ्री विकेट्स और फोर्टी प्लस स्कोरिंग करी थी, तो ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा पॉइंट दिए थे। अपोजिशन टीम के खिलाफ भी जो आखिरी तीन मुकाबले खेले उसमें लास्ट दो मुकाबलों से दो और तीन विकेट इनके नाम पे।
राशिद खान, भुवनेश्वर कुमार, खलील अहमद, संदीप शर्मा की अगर हम बात करें तो इसमें राशिद खान काफ़ी कंसिस्टेंट है, हालांकि अभी उतने विकेट ये लेके नहीं दे रहे बट फिर भी ओवरऑल काफ़ी अच्छे प्लेयर हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड इनका हंड्रेड परसेंट का है, तो ये आपकी टीम में मस्ट हैव होनी चाहिए। भुवनेश्वर कुमार की अगर हम बात करें, सॉरी यहाँ पे मैंने भुवनेश्वर खान लिख दिया है, भुवनेश्वर कुमार की अगर हम बात करें तो right arm medium fast bowler हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखेंगे तो ठीक ठाक फॉर्म चल रहा है और अगर फर्स्ट बॉलिंग होगी तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। अपोजिशन टीम के खिलाफ आखिरी तीन मैचेस से इनको विकेट नहीं मिल रही, थोड़ी सी यहाँ पे कंसर्न है। इसके बाद खलील अहमद, संदीप शर्मा आते हैं, जिसमें आप खलील अहमद का फॉर्म देखेंगे तो इनका फॉर्म भी कुछ खास नहीं है। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड लगभग छियासठ परसेंट का है। संदीप शर्मा का फॉर्म भी रिसेंटली कुछ खास नहीं है और अपोजिशन टीम के खिलाफ परफॉर्मेंस मात्र बीस परसेंट का है। तो यहाँ पे खलील थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है संदीप के मुकाबले और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे भुवनेश्वर और राशिद खान ही रहेंगे। अब बात करते हैं राजस्थान रॉयल्स की टीम की, जिसमें एवन लेविस ओपन करेंगे यशस्वी जायसवाल के साथ। लेविस का बत्तीस का बैटिंग एवरेज है, जायसवाल का बीस का है, उसके नीचे संजू का अट्ठाईस का है और उसके नीचे लिविंगस्टन का तीस का है। अच्छा, पिछले मैच में यहाँ पे लिविंगस्टन ने ओपन किया था, मैं आपको बता दूं लिविंगस्टन का परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो वो भी काफ़ी तगड़ा है। रिसेंट फॉर्म इनका काफ़ी अच्छा चल रहा है द हंड्रेड टूर्नामेंट से और अपोजिशन टीम के खिलाफ भी लास्ट मैच में चवालीस उन्होंने लगा रखा है। अपोजिशन टीम के खिलाफ जो इनका आखिरी मुकाबला था। संजू ने भी अपने पिछले मैच में सत्तर रन की पारी खेली है, जिस मैच में लिविंगस्टन ने टीम के लिए ओपन किया था। तो संजू भी काफ़ी बढ़िया खेलते हैं। एक मैच ज़रूर इनका ख़राब हुआ था शुरुआत में, एक दो मैच ख़राब हुए, उसके पहले अगर आप देखें तो परफॉर्मेंस इनकी काफ़ी अच्छी चलती हुई आ रही थी। अपोजिशन टीम के खिलाफ इनके रिकॉर्ड काफ़ी अच्छे रहते हैं और मोस्ट ऑफ द मैचेस में स्कोरिंग की पच्चीस तीस से ज़्यादा ही रहती है, ये चीज़ आप यहाँ से नोटिस कर सकते हैं। तो अगर कोई राजस्थान रॉयल्स से सबसे अच्छे रिकॉर्ड होल्ड करता है तो वो संजू सैमसन ही है अपोजिशन टीम के खिलाफ। बाकी प्लेयर्स के स्टैट भी आप यहाँ से देख सकते हैं, जैसे एविन लेविस हो गए और जायसवाल हो गए, इनके स्टैट्स भी आप यहाँ से देख सकते हैं। आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट इस मैच में संजू और लिविंगस्टन रहेंगे राजस्थान की तरफ से, जिनसे मैं अच्छा खासा एक्सपेक्टेशन कर रहा हूँ बैटिंग में। फिर आते हैं महिपाल लोमरार, जो टीम के लिए पार्ट टाइम गेंदबाजी तो करते ही हैं, प्रैक्टिस सेशन में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस भी दिया था और रिसेंट टाइम में भी परफॉर्मेंस थोड़ा सा बेटर दे रहे हैं बाकी प्लेयर्स के मुकाबले। अपोजिशन टीम के खिलाफ लास्ट मैच जो इन्होंने खेला उसमें ग्यारह रन लगाए थे। फिर आते हैं रियान पराग, जिनका फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा पिछले कुछ मैचेस से और मोस्ट ऑफ द स्कोरिंग इनकी जो है पंद्रह के आसपास ही जा रही है। इनसे बेटर महिपाल लोमरार इस टाइम चल रहे हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ यहाँ पे रियान पराग ने चार मैचेस खेले, जिसमें से एक मैच इनका अच्छा रहा है, बाकी मैचेस थोड़े से एवरेज रहे हैं। फिर आते हैं राहुल तेवतिया, जो तीन चार ओवर तक बॉलिंग कर रहे हैं, प्लस हिटिंग वगैरह कर लेते हैं। रिसेंट फॉर्म बैटिंग में देखें तो उतना मौका इनको नहीं मिल पा रहा, पर जब जब बैटिंग मिलती है और टाइम मिल जाता है इनको विकेट पे तो अच्छे खासे रन लगा सकते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड देख सकते हैं आप। प्लस बॉलिंग में अगर आप देखें तो थोड़े से एवरेज पिक ही रहेंगे, पचास परसेंट मैचेस विकेटें मिल रही हैं, पचास में नहीं मिल रही हैं। सेम टू सेम रिकॉर्ड इनका फिफ्टी परसेंट इसमें भी है, ठीक है। इसके बाद क्रिस मॉरिस, चेतन सकारिया, कार्तिक त्यागी, मुस्तफिजुर रहमान, मेरे हिसाब से ये प्लेयर्स खेलेंगे। पिछला मैच मिस किया था क्रिस मॉरिस ने और पिछला मैच आई थिंक मिस किया था एवन लेविस ने भी, तो थोड़ा सा उसको देख लीजिएगा। बट इस मैच में ये बड़े प्लेयर खेलने चाहिए। क्रिस मॉरिस का परफॉर्मेंस आप यहाँ से देख सकते हैं, बैटिंग में कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, हिटर ही है। बॉलिंग में ये काफ़ी अच्छे रिकॉर्ड्स होल्ड करते हैं और अपनी टीम के सबसे बढ़िया बॉलर यही माने जाते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ भी इन्होंने चार मैच जो खेले उसमें दो बार इस इनके विकेट जो है तीन तीन इन्होंने निकाले हैं। चेतन सकारिया इनके साथ डेथ में गेंदबाजी कर सकते हैं, यहाँ पे आप सकारिया की अगर हम बात करें तो थर्टी नाइन का थर्टी नाइन विकेट उन्होंने निकाली है। अभी फिलहाल सकारिया और मुस्तफिजुर डेथ में गेंदबाजी कर रहे हैं, बट क्रिस मॉरिस आएंगे तो फिर मॉरिस सकारिया या फिर मुस्तफिजुर के साथ डेथ में गेंदबाजी करेंगे, मोस्ट कॉमनली मुस्तफिजुर के साथ। सकारिया का फॉर्म अगर आप देखेंगे तो ठीक ठाक फॉर्म चल रही है। अपोजिशन टीम के खिलाफ जो आखिरी मैच खेली थी उसमें इनको विकेट नहीं है। कार्तिक त्यागी ने जो अपोजिशन टीम के खिलाफ तीन मैचेस खेली हैं उसमें दो बार इनके पास विकेट है और मुस्तफिजुर के पास तो हंड्रेड परसेंट रिकॉर्ड है। तो इन्होंने जब जब क्रिकेट खेली है तब तक अपोजिशन की काफ़ी विकेटें निकाली हैं और उनका फॉर्म भी काफ़ी अच्छा चल रहा है। टीम के लिए मेन डेथ डेथ गेंदबाज अभी यही है। सो गाइस ये हो गई बात दोनों टीमों की, मैंने आपको बिल्कुल शॉर्ट में हर चीज़ बता दी है। अब हम अपनी ड्रीम इलेवन और फ़ैन टू प्ले टीम बनाएंगे और देखते हैं वहाँ पर क्या टीम बना सकते हैं। सो गाइस अभी फ़िलहाल के लिए मेरी ये टीम रहने वाली है जिसमें मैंने कैप्टन इस संजू सैमसन को रखा है, वाइस कैप्टन मैंने जेसन होल्डर को रखा है और बाकी देखते हैं क्रिस मॉरिस वगैरह को चांस मिलता है कि नहीं। अगर खेलते हैं तो उनको मैं यहाँ पे टीम में लेने की कोशिश करूँगा और मोस्ट प्रोबेबली मैं यहाँ पे तेवतिया को अपनी ड्रीम इलेवन टीम से हटा सकता हूँ। थोड़ा सा यहाँ पे क्रेडिट का इशू था जिसके चलते मुझे थोड़ा सा यहाँ पे क्रेडिट मेंटेन करना पड़ा और कुछ अनइम्पॉर्टेंट प्लेयर या फिर आप कह सकते हैं कम इंपॉर्टेंट प्लेयर्स को अपनी टीम में शामिल करना पड़ा क्योंकि मेरे पास क्रेडिट का इशू था। यहाँ पर मैंने आपने देखा है सर्किल लगाए हैं प्लेयर्स पे, ये थोड़े से कमज़ोर वीक प्लेयर रहेंगे इस मैच में। बाकी जो प्लेयर्स हैं ये काफ़ी दमदार हैं, बहुत अच्छा कैरियर होल्ड करते हैं और फॉर्म भी रिसेंट टाइम में इनकी अच्छी चल रही है। तो इन पर आप ज़्यादा फोकस करें जिन पर मैं अभी टिक लगा रहा हूँ। तो ये कुछ वो प्लेयर्स हैं जिन पर आपको ज़्यादा फोकस करना है। बाकी जिन पे सर्कल मैंने लगाया है इस जगह पे आप थोड़े बहुत प्लेयर्स को रोटेट कर सकते हैं। तो ये मेरी ड्रीम इलेवन की टीम है। थोड़ा सा रिस्की मैच रहेगा ड्रीम इलेवन पे, तो मैं सजेस्ट यही करूँगा कि आप ड्रीम इलेवन पे थोड़ा सा कम इन्वेस्ट करें। अब बात करते हैं फ़ैन टू प्ले टीम की। सो गाइज ये हमारी फ़ैन टू प्ले की टीम जिसमें मैंने कैप्टन संजू को रखा है, रिद्धिमान शाह को टीम में पिक करा है, बट मैं इनको यहीं से अभी हटा देता हूँ क्योंकि मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि शाह से बेटर फॉर्म जो है वो कैरी करते हैं मनीष पांडे। ओवरऑल टर्म्स में अगर हम बात करें तो मैं मनीष पांडे को लेना पसंद करूँगा यहाँ से। तो मेरी ये टीम फाइनल हो जाएगी। आ, फिर से मैं इसको सेव कर देता हूँ। तो एक बार इसका प्रीव्यू मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे कैप्टन संजू हो गए, वाइस कैप्टन होल्डर हो गए, आप इसका अपोजिट भी कर सकते हैं, दोनों काफ़ी बढ़िया प्लेयर हैं। Manish Pandey, David Warner, Kane Williamson को मैंने टीम में लिया, राहुल तेवतिया, लियाम लिविंगस्टन को ले लिया है और बॉलिंग सेक्शन में राशिद खान, मुस्तफिजुर रहमान, चेतन सकारिया और भुवनेश्वर को टीम में जगह दी है। थोड़ी सी अलग टीम है ड्रीम इलेवन के मुकाबले, बट I think ये टीम यहाँ पे वर्क कर सकती है। एक चीज़ का और ध्यान रखिएगा कि आप फ़ैन टू प्ले पे दो प्लेयर, आप फ़ैन टू प्ले पे दो बैट्समैन लेकर भी टीम बना सकते हैं या फिर दो बॉलर लेकर भी टीम बना सकते हैं। तो इसमें मिनिमम का क्राइटेरिया जो है वो तीन नहीं होता, वो दो होता है। तो अगर आप चाहें कुछ चेंज करना तो ऐसे भी चेंजेस कर सकते हैं, कॉम्बिनेशंस बना सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारी हो गई फ़ैन टू प्ले की टीम। अगर आप फ़ैन टू प्ले पे चैलेंज फैंटेसी वगैरह खेलना पसंद करते हैं तो वो भी ट्राई कर सकते हैं। चैलेंज फैंटेसी में कुछ नहीं होता, आपको नॉर्मल सी टीम बनानी होती है दो तीन चार प्लेयर की। आप देख रहे हैं यहाँ पे किसी ने दो प्लेयर की एक टीम बनाई है, किसी ने यहाँ पे दो प्लेयर की और टीम बनाई है, कोई यहाँ पे चार प्लेयर की टीम बना रहा है। तो ऐसे आप यहाँ पे टीम बना सकते हैं। आपको बस कम सिलेक्शन करना है और हेड टू हेड के यहाँ पे मैचेस हो जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे तीन मेंबर चार मेंबर नहीं होता, सिर्फ हेड टू हेड मैचेस होते हैं। जैसे कि अगर आप दो मेंबर का खेल है तो दो पे आपको टिक करना है और दो प्लेयर अपने एक एक टीम से सिलेक्ट करना है। जैसे हैदराबाद की तरफ से अगर आप पिक करेंगे तो आपके पास जेसन होल्डर रहेंगे, सबसे बढ़िया ऑलराउंडर जो बैटिंग बॉलिंग दोनों करके दे सकते हैं। और अगर आप राजस्थान की तरफ देखेंगे तो आपके पास एक संजू सैमसन रहेंगे, बहुत अच्छे ऑप्शन। इसके अलावा आपके पास इस टीम से अगर हम देखें तो चेतन सकारिया हो गए, मुस्तफ़िजुर रहमान हो गए, ये सब बॉलर्स भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो उनको भी ट्राई कर सकते हैं। बट कैप्टन मान लीजिए मैं यहाँ पे जिसे संजू को कर देता हूँ, वाइस कैप्टन तो यहाँ पे नहीं होता, तो होल्डर या फिर आप चाहें तो होल्डर को भी कप्तान कर सकते हैं और अपने हिसाब से एंट्री फ़ीस डिसाइड कर लीजिए और प्राइस डिसाइड कर लीजिए। यहाँ पे जैसे मैंने फाइव हंड्रेड रुपीज़ का कर रहा हूँ तो नाइन हंड्रेड रुपीज़ मुझे प्राइस मिलेगा, इसको कंफर्म करता हूँ तो ये लीग मेरी लाइव हो जाएगी। अब जो भी इसके इस टीम के सामने आना चाहेगा उसको कुछ ना कुछ बदलाव करना पड़ेगा, सेम टीम के साथ नहीं आ सकता है, ठीक है। तो ये थी फ़ैन टू प्ले की क्लासिक फैंटेसी की टीम और चैलेंज फैंटेसी की भी। अगर आपने फ़ैन टू प्ले पर अभी अभी तक रजिस्टर नहीं करा तो डिस्क्रिप्शन में FX आपको लिंक मिल जाएगा, FX कोड आपको लगाना पड़ेगा जब भी आप साइनअप करेंगे फ़ैन टू प्ले एप्लीकेशन पे, ताकि आपको बोनस मिल जाए, Free Entry मिल जाए। इसके अलावा हमारी तरफ से जो डिपॉजिट ऑफर प्लस आपके लिए कुछ ना कुछ गिव अवेज वगैरह आते रहते हैं वो आपको मिल जाए। तो उसके लिए आपको करना क्या है, जब भी आप लिंक के थ्रू डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया उसके थ्रू ऐप को डाउनलोड करें, आप Refer Code इनवाइट कोड में या फिर Refer Code में जाके FX ज़रूर लिख दें। FX लिख देंगे तो आपको सारी जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं वो मिलना स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। सो गाइस अब वीडियो को यहाँ पर करते हैं ख़त्म। आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, बहुत शॉर्ट सा वीडियो था बट ठीक था। आप एक बार जाके Fantasy Xpress डॉट कॉम पर फिर से स्टैट्स को देख लीजिए और इस टीम का फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, जिसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो गाइस तब तक के लिए बाय बाय।